One two three let's start.
Start.
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मैं जहांगीर, मेरे साथ Hamza और Alamgir और आप देखें हमारा चैनल तो गाइस आज का ये जो टॉपिक है ना वो बहुत ही ज़रा इंटरेस्टिंग किस्म का होने वाला है और इंटरेस्टिंग, और मैं थोड़ा सा स्ट्रेंज भी फील कर रहा हूँ कि, कि भाई can India change its capital?
Hamza Pakistan reacts. बड़ा इंटरेस्टिंग और यूनिक टॉपिक है। हम्म। मैं भी मैं भी हैरान हूँ। It's capital city, capital city को चेंज कर सकता है क्या इंडिया?
तो कैपिटल सिटी चेंज होने का मतलब क्या, दिल्ली से कौन सी सिटी में जा रहे हैं?
जिस तरह पहले होती थी वो, पहले इंडिया की कैपिटल सिटी कौन सी होती थी? पहले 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 वो बर्फ वाली जगह थी, क्या नाम था उसका?
हम्म मुझे याद नहीं है भाई मैं, मैं
उससे पहले शायद मुंबई होती थी।
लेकिन अब देखते हैं कौन सी बना रहे हैं, हो सकता है।
अब हो सकता है, तो देखते हैं।
तो चलते हैं, ये वीडियो देखते हैं, फिर बात करें। तो let's start.
तो let's start.
Delhi काफी लंबे समय से देश की राजधानी है और टाइम दर टाइम अलग अलग सिनेरियोज के चलते दिल्ली के बजाय कोई दूसरे शहर को कैपिटल बनाने की मांग की गई है।
हम्म।
तो क्या दिल्ली के अलावा कोई और शहर कैपिटल बन सकता है और
अच्छा,
इतना बड़ा है।
इससे ज्यादा जरूरी क्या दिल्ली के अलावा कोई और कैपिटल बनाना चाहिए?
हम्म।
इसी बात के बारे में आज हम जानेंगे।
लेकिन मैंने तो सुना था कि दिल्ली में एक और जो है ना वो बन रही है पार्लियामेंट हाउस।
मैंने नहीं सुना। पावर टावर।
पहले समझते हैं दिल्ली कैपिटल बना कैसे। हिस्टोरिकली दिल्ली हमेशा से भारत की राजधानी रही है उसके लोकेशन के वजह से, चाहे वो महाभारत के समय इंद्रप्रस्थ के नाम से जाना जाता था, मुगलों के दौरान दिल्ली को कैपिटल बनाया गया और लंबे समय तक भारत की राजधानी दिल्ली ही रही।
हम्म।
ब्रिटिशर्स इनिशियली इंडिया और चाइना के बीच में बहुत ज्यादा ट्रेड करते थे, जिसके कारण कोलकाता का पोर्ट उन्हें ज्यादा बेहतर नजर आया और लंबे समय तक कोलकाता ही ब्रिटिशर्स के लिए राजधानी रही।
हम्म।
लेकिन फाइनली जब चाइना से ट्रेड कम हो गया, इंडिया के बाकी पार्ट्स में भी उनका रूल फैल गया, तो उन्हें भी एक सेंट्रली लोकेटेड शहर की जरूरत थी और
अच्छा,
अच्छा।
उन्होंने भी उस टाइम पे दिल्ली को ही एक प्रेफरेबल लोकेशन चुना।
दिल्ली।
एक बात यहाँ पर याद रखना जरूरी है कि उस समय पर क्योंकि पाकिस्तान इंडिया एक ही देश हुआ करते थे, इसकी वजह से दिल्ली की लोकेशन जियोग्राफी के लिए अच्छे खासे सेंटर में आ जाती थी, जो आज के डेट में नहीं है।
ओ
इसके अलावा ऐसे लोकेशन हो जाने की वजह से देश के अलग अलग कोनों से जिस जमाने में ट्रांसपोर्ट इतना अच्छा भी नहीं हुआ करता था, काइंड ऑफ इक्वल समय लगता था दिल्ली पर पहुंचने के लिए, जिसकी वजह से कई सारे पॉलिटिकल और एडमिनिस्ट्रेटिव चीजें करना बहुत ज्यादा ईजी बन जाता था।
हम्म। अच्छा।
अब बात करते हैं आज के डेट की, जहां पर दिल्ली के बजाय किसी और शहर को कैपिटल बनाया जा सकता है या नहीं। सिंपल भाषा में कहे तो दिल्ली को कैपिटल से शिफ्ट करना इम्पॉसिबल नहीं है। पास्ट में कैपिटल शिफ्ट हुए हैं, दुनिया भर में कई सारे देशों के अंदर कैपिटल्स कई बार शिफ्ट किए जाते हैं और ये बहुत ज्यादा रेयर चीज नहीं है, जिसकी वजह से दिल्ली के
हम्म।
हम्म,
बजाय किसी दूसरे शहर को देश की राजधानी बनाना कोई बहुत ही ज्यादा इम्पॉसिबल बात नहीं है अगर हम लीगली और ऑफिशियली बात करें तो।
सही है।
अब समझते हैं कि दिल्ली को शिफ्ट करने के वजह से कोई फायदा होगा या नहीं। पहले ये समझते हैं कि जो ग्रुप ऑफ पीपल आज दिल्ली को शिफ्ट करना चाहते हैं उनके क्या पॉइंट्स है और क्या आर्ग्यूमेंट्स है।
हम्म।
एज ऑफ now ये जो ग्रुप ऑफ पीपल है उनके द्वारा ऐसा कहा जाता है कि दिल्ली आज के डेट में बॉर्डर से बहुत ज्यादा नजदीक है, वो भी हमारे बिगेस्ट राइवल से, जिसके वजह से सिक्योरिटी दिल्ली की अच्छी नहीं है वॉर टाइम्स के वजह से।
हाँ, ये भी बात है। अच्छा।
दूसरी बात, दिल्ली बहुत ज्यादा ओवर पॉपुलेट हो गया है और इसकी वजह से उसके कामों के अंदर दिक्कत आ रही है। पॉल्यूशन एक मेजर फैक्टर बना है जिसकी वजह से दिल्ली एज अ सिटी ज्यादा लिवेबल नहीं रही है।
हम्म।
इसके अलावा लंबे समय से दिल्ली के अंदर ही सारे के सारे एडमिनिस्ट्रेटिव पावर्स हो जाने की वजह से ये एक पॉलिटिकल पावर कंसंट्रेशन पॉइंट बन गया है और सारे के सारे देश के अंदर के डिसीजन, चाहे वो रिमोट भी क्यों ना हो, वो कई बार दिल्ली के द्वारा किए जाते हैं, जो दूर बसे हुए रीजन्स के लिए सही नहीं है।
ओके।
इसके अलावा सोशल क्लाइमेट भी दिल्ली का आज के डेट में इतना सही नहीं नजर आता है और इसके अलावा कुछ छोटी मोटी चीजें भी यहाँ पर फैक्टर बनती है, चाहे वो वेदर हो, क्राइम रेट्स हो या कोई दूसरी चीजें।
हम्म।
तो क्या दिल्ली से किसी दूसरे शहर में शिफ्ट हो जाने से ये सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी?
क्या मौसम है।
हम्म।
मोस्टली इसका जवाब नहीं है। आज के डेट में इंडिया जैसी कंट्री के कैपिटल को ग्राउंड से बनाना, एक नई सिटी पूरी तरीके से डेवलप करना बहुत ही ज्यादा बड़ा टास्क है और इसे आप नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल भी कह सकते हो।
अच्छा।
छोटे लेवल पे नई सिटीज हमारे देश में बनाए गए हैं, अभी भी काइंड ऑफ प्लानिंग में है, लेकिन कैपिटल जैसे सिटी को बनाना बहुत ज्यादा डिफिकल्ट होगा।
सही बात है। पाकिस्तान में बनाया गया था ना इस्लामाबाद को।
इसकी वजह से कोई एग्जिस्टिंग सिटी को ही ऐसा कैपिटल बनाना पड़ेगा, ये एक बेटर वायबल सोल्यूशन निकल कर आता है। कई बार Nagpur, प्रयागराज, चंडीगढ़, चेन्नई, भोपाल, इन जैसे सिटीज का नाम सजेस्ट किया गया है अलग अलग रीजंस बताते हुए, लेकिन इनमें से कोई भी हर एक प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर पाता।
हम्म। हम्म।
मे बी अगर कैपिटल शिफ्ट कर दिया जाए तो कुछ सालों तक पॉलिटिकल सीन सेटल्ड रहेगा, सोशल एनवायरनमेंट ठीक हो जाएगा। जिस तरीके से एडमिनिस्ट्रेटिव पावर्स आज चलती है, चाहे वो वी वी आई पी कल्चर हो, डिसीजन मेकिंग पावर हो, ये दूसरी जगहों पर शिफ्ट हो सकता है।
हम्म। ये कौन सा ग्राउंड है?
फुटबॉल का ग्राउंड है।
लेकिन कुछ सालों बाद में जिस भी पर्टिकुलर शहर में अगर कैपिटल शिफ्ट होता है, वहां पे भी सेम सिनेरियो जो आज दिल्ली में है वो हमें देखना नजर आ जाएगा और जैसे चीजें आज दिल्ली में हमें देखने के लिए मिलती है वो सेम चीज किसी और शहर में भी होगी, ये बात तय है।
बहुत लाजवाब लग रहा है। वाह, होटल ही है।
अब बात करते हैं नेगेटिव्स के बारे में, जिसकी वजह से कैपिटल को शिफ्ट करना एक सही डिसीजन नहीं लगता है।
हम्म।
अब सब ने तुगलक इनके दौलताबाद के बारे में सुना होगा। उस समय पर भी दिल्ली से महाराष्ट्र के औरंगाबाद के पास में कैपिटल शिफ्ट करने की कोशिश की गई थी, लेकिन बहुत बहुत बुरी तरीके से ये चीजें फेल हुई थी।
हम्म।
हिस्ट्री में ऐसे भी कई सारे लेसन्स हैं जहां पर कैपिटल शिफ्ट करने की वजह से पूरे के पूरे एम्पायर्स गिर गए हैं। अगर आपने कभी दिल्ली के अंदर के वो वाले
अच्छा।
अच्छा।
एरियाज घूमे होंगे जहां पर गवर्नमेंट ऑफिसेस है, हेडक्वार्टर्स है, हमारा देश का फंक्शन ही जहां से होता है, तो आप सब जानते होंगे कि दिल्ली के अंदर जो चीज़ें आज के डेट में होती है ये बहुत बहुत बड़ी स्केल पर होती है और सिर्फ कुछ गवर्नमेंट ऑफिसेस बना देने की वजह से और कुछ रेसिडेंशियल यूनिट्स बनाने की वजह से नया कैपिटल नहीं बन सकता। अब यहाँ पर बात करते हैं कॉस्ट की।
हम्म।
Nagpur Maharashtra का विंटर कैपिटल है और विंटर सेशन इस एक शहर में लिया जाता है, जबकि बाकी सेशंस मुंबई के अंदर होल्ड किए जाते हैं। इसके वजह से सिर्फ और सिर्फ विंटर सेशन के लिए नागपुर जैसे शहर के अंदर गवर्नमेंट ऑफिसेज बने हैं, गवर्नमेंट हाउसिंग है, कई सारी चीज़ें इस शहर में चेंज होता रही है विंटर के दौरान, और ट्रांसपोर्ट, मैन पावर कॉस्ट, नई बिल्डिंग्स कभी कभी बनानी पड़ती है।
हम्म।
इनकी वजह से बहुत ज़्यादा खर्च हर साल महाराष्ट्र को करना पड़ता है। ऑनलाइन आपको कई सारे ऐसे अकाउंट्स मिल जाएंगे जहां पर I A S, I P S level के लोग कह रहे हैं कि दो कैपिटल्स होने की वजह से महाराष्ट्र जैसे शहर के अंदर पैसे वेस्ट हो रहे हैं और एनर्जी भी बहुत वेस्ट हो रही है, जबकि प्रोडक्टिविटी कहीं भी नहीं बढ़ रही।
लाजवाब यार।
हम्म।
कुछ कुछ लोकेशंस ऐसे हैं हमारे देश में जहां पर दो कैपिटल्स रखना कई बार जरूरी होता है, जैसे जम्मू एंड कश्मीर, जहां पर इम्पॉसिबल होगा विंटर्स के दौरान कुछ जगहों पर पहुंचने के लिए, जबकि जो ज्यादा एक्सेसिबल रीजन्स है हमारे देश के, वहां पर कैपिटल शिफ्ट करने की वजह से सिर्फ और सिर्फ पैसे वेस्ट होंगे। बेसिकली दिल्ली से दूसरे शहर में कैपिटल सिटी बनाना बहुत ही ज़्यादा खर्चीला होगा, बहुत ज़्यादा समय इसमें बर्बाद होगा और ज़्यादा कोई फ़ायदा नहीं होगा।
अच्छा।
दरअसल कैपिटल सिटीज़ को शिफ्ट करना लोगों के लिए एक इमोशनल बात ज़्यादा है, प्रैक्टिकल और लॉजिकल बात से ज़्यादा।
ओके। हम्म।
इसकी वजह से कई बार कुछ पॉलिटिशियंस इस मुद्दे को एज लेवरेज इस्तेमाल करते हैं, जबकि इन रियलिटी खुद से वो कभी ये करने की कोशिश नहीं करेंगे और ये करने से भी उस पर्टिकुलर स्टेट का कोई ज़्यादा फ़ायदा नहीं होगा।
हम्म।
इसलिए इन कंक्लूजन अगर कहे तो लीगली ऑफिशियली इंडिया चाहे तो अपना कैपिटल चेंज कर सकता है, लेकिन प्रैक्टिकली लॉजिकली उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा, सिर्फ टाइम और पैसों की बर्बादी होगी और कई सारी चीज़ों में नुकसान होगा देश के प्रोडक्टिविटी के अंदर।
हम्म।
इसके वजह से दिल्ली को एज अ कैपिटल शिफ्ट करना या इंडिया के कैपिटल को ओवरऑल चेंज करना एक सही बात नहीं होगी अगर हम लॉजिकली सोचे तो।
क्या फायदा फिर?
उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, अच्छा लगा होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना।
तो गाइस,
उम्मीद करता हूँ अगर आपको ये पता था कि इस वीडियो को बनाने का फायदा कोई नहीं है तो फिर क्यों बनाया आपने?
<laughs> अच्छा, मैंने तो देखा वजह होगी चेंज करने का, सोचा जा रहा होगा, कोई ठोस रीजन होगी।
क्या ख्याल है? नहीं नहीं, बात यह है कि नहीं नहीं, मैं उनकी बात कर रहा हूँ जिन्होंने कहा कि अगर जो है ना वीडियो जो है क्या कहते हैं दिल्ली को जो है ना कैपिटल चेंज किया जाए, ठीक है, इंडिया का कैपिटल चेंज किया जाए, तो मैं समझा शायद वाकई कोई बातचीत चल रही है उस वजह से।
हम्म। तो हम्म, बात तो की है ना कुछ लोगों ने तो उस बात।
कुछ लोगों ने ऐसे ही तूने उठ के बात कर दी, मैंने उठ के बात कर दी, तो कुछ लोग हो गए ना, ठीक है। हाँ, जब बात की हो नरेंद्र मोदी ने की हो, ठीक है, या राहुल गांधी ने की हो, ठीक है, या जो महाराष्ट्र के वजीर आला हैं, ठीक है, हाँ, ये मिनिस्टर हैं, चीफ मिनिस्टर हैं, उन्होंने की हो, या दिल्ली के चीफ मिनिस्टर ने की हो, फिर कोई बात समझ में आती है, क्या ख्याल है।
हम्म। हम्म। या किसी बड़ी पार्टी के बंदे ने। हम्म। हम्म।
लेकिन अब मेरा नहीं ख्याल इस तरह की तो बात छोटी छोटी बातें होती रहती हैं बड़े बड़े देशों में, ठीक है।
अच्छा।
और दूसरी बात यह है कि जहाँ तक मुझे याद पड़ता है कि मुझे ये पता है कि दिल्ली के अंदर नया पार्लियामेंट हाउस तैयार किया जा रहा है, ठीक है।
अच्छा, वो तो दिखाया थी वीडियो, ट्रायंगल टाइप का।
तो जहाँ पे जो है ना पार्लियामेंटेरियन जहाँ पे, हाँ, बहुत बड़ा सारा, ठीक है, क्योंकि एक बहुत छोटी सी जगह है जहाँ पे सबको एक साथ तीन चार सौ बंदा बैठे बहुत मुश्किल हो जाता है।
हम्म।
ठीक है, तो वो बहुत बड़ा बनाया जा रहा है।
हम्म।
तो फिर इसका मतलब तो ये हुआ ना कि इस बारे में सोचा ही नहीं जा रहा।
ऐसी बारे में तो कुछ सोचा ही नहीं। हम्म।
क्या ख्याल है?
सोचा जा भी नहीं सकता।
सोचा जा भी नहीं सकता। हाँ, एक दौर में पाकिस्तान में ऐसा ज़रूर हुआ था कि कराची पाकिस्तान का कैपिटल था, ठीक है, और उसको चेंज किया गया था तकरीबन बीस पच्चीस साल के बाद, ठीक है।
अच्छा।
और इस्लामाबाद एक नया शहर बसाया गया, ठीक है, पहाड़ों के बीच में, ठीक है, एक नया शहर आबाद किया गया रावलपिंडी के किनारे पे।
इस्लामाबाद। हम्म। और सेकंड ब्यूटीफुल स्टेट हो गया, कैपिटल सिटी हो गया।
हाँ, और रावलपिंडी के किनारे पे। लेकिन वो बनाने से पहले उसको वहाँ पे जो है ना सारी चीज़ें पहले बनाई गई, ठीक है, फैसल मस्जिद बनाई गई, पार्लियामेंट हाउस बनाए गए, सुप्रीम कोर्ट हाउस बनाया गया, ठीक है।
हम्म। हम्म।
और उसके बाद गवर्नमेंट जो है ना ऑफिसेज बनाए गए।
हम्म।
और जैसे कहते हैं उसके बाद आप सम क्या कहते हैं वो नहीं होते अ, सफारत खाने, ठीक है, सफारत खाने बनाए गए, जो दूसरी कंट्रीज़ के जो जो है ना होते हैं एम्बेसी, एम्बेसीज बनाई गई, उसको सफारत खाना कहते हैं उर्दू में, ठीक है, तो वो बनाए गए।
हम्म। दूसरी कंट्री से। एम्बेसीज। हम्म। हम्म।
तो बहुत कुछ अलग से बनाना पड़ता है, ठीक है।
हम्म।
उसके बाद जब ये चीज़ें तैयार होती हैं, ठीक है, मार्केट्स बनाई गई, ये वो
दिया गया।
हम्म।
शायद थोड़ी सी आबादी भी लाई गई होगी थोड़ी सी शुरुआती में, ठीक है।
हम्म।
उसके बाद वहाँ पे जो है ना ये सब कुछ स्टार्ट किया गया, ठीक है।
आबादी तो खैर होगी वहाँ पे।
नहीं, शहर बनाने के बाद आबादी आई ना भाई। वो जो साथ में सेक्टर बनाए गए हैं ना साथ में शहर के साथ, ये sector A, sector B, C, D, E, F, J sector, ten sector, B sector, two sector, ठीक है, वो सेक्टर्स में बड़ी अ, जो है ना हाई क्लास किस्म की जो है ना वो एरिए हैं, ठीक है, तो वहाँ तो बहुत सिक्योरिटी होती है।
हाँ, कॉलोनीज वगैरह। hmm. हम्म। हम्म।
तो इस तरह की सी सारी चीज़ें वो बनानी पड़ती हैं, पूरा शहर ब- आबाद करना पड़ा हर चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए।
बसाना बड़ा मुश्किल काम होता है।
खूबसूरत शहर है।
आज तो उसकी आबादी तकरीबन पंद्रह बीस लाख हो गई है, ठीक है, उस शहर की।
हम्म।
लेकिन उस दौर में उस टाइम पे तो कुछ भी नहीं था।
सही बात है।
सही बात। तो इस तरह का कोई बड़ा बहुत बड़ा हम्म, फजूल खर्ची करने वाला काम करना पड़ेगा इंडिया को, ठीक है, आज के दौर में।
इंडिया को नहीं, हमारी तो शायद ज़रूरत थी।
हमारी उस वक्त ज़रूरत थी और बहुत टाइमली किया गया मेरे ख्याल में, मैं कहूँगा चालीस साल पहले, ठीक है, बहुत टाइमली किया गया, उस वक्त ज़रूरत थी और सेंटर में लेके आ गए उस वक्त, ठीक है।
हम्म। हम्म। अब ज़रूरत नहीं है।
अब ज़रूरत की ज़रूरत नहीं है मेरे ख्याल में, अब कहाँ पे ले जाए, लाहौर ले आए।
हम्म। अब तो ज़रूरत ही नहीं है।
हाँ,
अब जा है सही है।
तो ये है जी बात, और मुझे उम्मीद है कि
सब और वैसे भी वो आ, बिल्कुल साफ सुथरा शहर है और क्लीनेस्ट सिटी है।
हाँ, अब तो वैसे वो क्लियर हो गया ना, ठीक है, आप अगर आपने धरना देना तो बहुत वसी जगह है।
हम्म। हाँ।
ठीक है जी। अगर आप जो जो होता है ना धरने का आप समझते हैं ना कि आप जुलूस निकाल के घर जाके पार्लियामेंट हाउस के सामने बैठ जाएं, ਸਾਡੀ ਗੱਲ ਮੰਨੋਗੇ तो ਅਸੀਂ ਜਾਣਾ, नहीं तो नहीं जाना।
जुलूस जलसा। धरना तो पता ही होगा।
ठीक है जी, रेड जोन में, अब रेड जोन में तो नहीं जाने देते, लेकिन रेड जोन के गेट के बाहर सब बैठे होते हैं।
हम्म। सही बात है।
ठीक है जी,
अब पता नहीं दिल्ली में भी वो प्रोटेस्टर्स खत्म हुआ कि नहीं हुआ।
पता नहीं क्या बना। सो गाइस ये था वीडियो, आपको हमारा रिएक्शन कैसा लगा जरूर बताइएगा।
हम्म।
जाने से पहले आपसे कहेंगे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें। Keep watch Pakistan react.